जय हिंद दोस्तों, मैं आप सभी के बीच लेकर आ गया हूं आपका bpsc tre 2.0 का आपका टेस्ट सीरीज Language paper 2 लेकर आ गया हूं। ठीक है, तो चलिए हम इसमें देखते हैं 30 क्वेश्चन जिसमें आपका 9 नंबर पर क्वालिफाई बताया गया है। तो चलिए इसमें देखते हैं आप कितने नंबर लेकर इसमें आते हैं। आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर कमेंट कीजिएगा कि आपका कितना सही हुआ। तो चलिए पहला क्वेश्चन इसमें पूछा गया है, इफ टुडे इज संडे, मतलब यदि आज संडे है, द डे आफ्टर मतलब एक दिन बाद, टुमारो विल बी मतलब एक दिन के बाद अगले दिन क्या होगा। तो आज मान लीजिए संडे है तो कल क्या होगा, मंडे, उसके बिहान वाला क्या होगा, ट्यूसडे, यानी इसका आंसर होगा ट्यूसडे होगा। ओके, अगला सवाल देखिए, ये देखिए, select the most appropriate option to fill in the blank the interview, मतलब आपको कह रहा है कि इसमें आपका, आपको इसमें फिल इन द ब्लैंक, इसमें आपको भरना है अप्रोप्रिएट ऑप्शन, मतलब जो उचित, सबसे उचित है ना इसमें ऑप्शन में, वही आपको क्या करना है, भरना है। इसमें बोला गया है कि the interviews, the interviewers views were slowly becoming impatient as they were left to dot dot the vaulting, the waiting लिखा है, द वेटिंग रूम फॉर आवर्स। मतलब बोल रहा है कि जो इंटरव्यूअर्स है वो क्या कर रहा है, वो स्लोली, मतलब स्लोली बिकमिंग अप्रोप्रिएट, मतलब कि वो इंटरव्यूअर को क्या किया गया है, उसको बोरिंग महसूस हो रहा है, धीरे धीरे बोरिंग महसूस लगने लगा है, क्योंकि वे, वे क्या है ना, घंटों समय से क्या है एक रूम में उसको ठहराया गया था, वेटिंग करने के लिए कहा गया था, ठीक है ना। तो क्या कर, उसको क्या, कैसा लग रहा था, उसका जो था बोरिंग महसूस हो रहा था, काफी समय से उसको वेटिंग रूम में क्या किया गया था, ठहरा दिया गया था इंटरव्यूअर्स को, इसलिए। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, इसमें आपको ऑप्शन चुनना है कि इसका आंसर कौन सा हो जाएगा। इंतजार करते रहना, मतलब उनको इंतजार करने के लिए इसमें छोड़ दिया गया था, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, तो देखिए इसमें ऑप्शन कौन सा दिख रहा है, ऑप्शन नंबर सी दिख रहा है आपको, तो ऑप्शन नंबर सी ही इसका उत्तर हो जाएगा। एक ईडियम दिया गया है आपका, क्या दिया गया है इडियम, कूल दियर हिल्स, इसका मतलब कि घंटों समय तक इंतजार करना, मतलब इंतजार करते रहने के लिए छोड़ दिया गया था, इसका आंसर सी होगा। आगे देखिए, How many teeth do an adults have, मतलब कितने एक वयस्क व्यक्ति के कितने दांत होते हैं भाई, तो 32 होते हैं, आपको पता ही होगा। आगे देखिए, select the incorrectly spelled word, मतलब आपको इसमें इनकरेक्ट शब्दों को चुनना है जो गलत दिए गए हैं, ठीक है। तो बिलीफ, देखिए पहला वर्ड दिया है बिलीफ, बिलीफ मतलब विश्वास होता है, ठीक है, ये तो सही दिया गया है। उसके बाद में बीनीथ दिया है, ठीक है। दूसरा क्या दिया गया है दोस्तों, बीनीथ दिया गया है। तो ये देखिए, हाँ B E N E A T H, ये ही आपका क्या है, इनकरेक्ट दिया गया है, ये तो गलत है, क्योंकि बीनीथ का वर्ड जो होता है दोस्तों B E N E A T H होता है, B E N E A T H होता है, है ना, ये इसका वर्ड सही होता है, इसका मतलब होता है नीचे, तो ये गलत दिया गया है, B E N E T H लिख दिया है, यही आपका इनकरेक्ट है, इसलिए ऑप्शन नंबर इसका बी ही कर लीजिएगा। बिलीफ सही है, बेली सही है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं वाइफ्स, अगला क्वेश्चन बोला गया है कि वाइफ्स ब्रदर इज, मतलब जो पत्नी के भाई होते हैं वो कौन कहलाते हैं भाई, तो हिंदी में तो लोग साले बोलते हैं, साले, साला कहलाते हैं, तो उसको अंग्रेजी में हम ब्रदर इन लॉ बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ब्रदर इन लॉ। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है a sentence, a sentence has been given with a blank to be filled with an appropriate word, मतलब कि जो नीचे दिए गए हैं उसको आपको खाली स्थान को भरना है, ठीक है ना, सेंटेंस को पूरा करना है सही शब्दों से। चूज द करेक्ट अल्टरनेटिव, जो चार विकल्प दिए गए हैं उनसे। बोला है कि be it chaat, be it a chaat और ए रिफ्रेशिंग लेमन, मतलब कि इसका मतलब होता है, चाट जानते हैं, चाट का मतलब क्या होता है, चाट जो आदमी छोला नहीं खाता है उसी को ना चाट लोग बोलता है, छोला को ही तो चाट बोलता है लोग। तो वही कह रहा है कि चाहे चाट हो या ताजा नींबू पानी, ठीक है, बी इट ए चाट और ए फ्रेशिंग लेमन्स, लेमन मतलब आपका चाहे ता-, चाट हो चाहे ताजा नींबू पानी हो, ठीक है, कुछ भी हो, तो उसमें बोल रहा है कि lemon is need of the hour in drought summer, मतलब लेमन जो होता है गर्मी के लिए क्या होता है, घंटों समय के लिए इसमें डॉट डॉट भरना है, क्या होगा, तो स्कॉर्चिंग भराएगा। स्कॉर्चिंग मतलब क्या होता है, स्कॉर्चिंग मतलब होता है दोस्तों आपका स्कॉर्चिंग का मतलब होता है, आप इसको जाकर गूगल पे सर्च कीजिएगा तो उस पर बताता है झुलसाने वाली गर्मी, मतलब गर्मी को कम करने वाला, ठीक है, तो यही इसका हो जाएगा। ये नींबू पानी देखते ही होंगे आप, नींबू पानी जो है तय देखते हो गर्मी में बहुत ज्यादा लोग पीने, पीना पसंद करते हैं क्योंकि ये गर्मी से राहत देता है तुरंत। आगे देखते हैं, अगला है select the appropriate meaning of the idioms given in bold. मतलब आपको जो बोल्ड वर्ड में इडियम्स दिए गए हैं मुहावरे, है ना, उसके मीनिंग को, अर्थ को आपको चुनना है। Their friendship lasted without a cloud lot he end of his life. मतलब इसमें आपको विदाउट क्लाउड, ये जो बोल्ड वर्ड में लिखा गया है, ठीक है ना, इसका आपको क्या करना है, अर्थ ढूंढना है। उनकी दोस्ती उनके जीवन के अंत तक बिना किसी रुकावट के कायम रहे, इसका हिंदी हुआ है ना, बिना किसी रुकावट के। तो इसी का अर्थ चुनना है इसी के जैसा, तो इसका आंसर हो जाएगा विथ ट्रबल, विदाउट ट्रबल माने बिना परेशानी के, बिना रुकावट के। ऑप्शन नंबर सी ही इसका आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है words written on a tomb, मतलब जो शब्द लिखे होते हैं कहां पे, तो आप लोग देखे होंगे मस्जिद, मस्जिद में क्या होता है, मस्जिद में क्या होता है, मुस्लिम समुदाय के कोई भी व्यक्ति अगर डेट करते हैं तो उनके लिए मुकब-, अ, कब्र बनाए जाते हैं, तो और बना करके ऊपर कब्र के ऊपर कुछ लिखे हुए रहते हैं, तो वे शब्द को जो कब्र के ऊपर लिखे जाते हैं उसको क्या बोला जाता है, तो उसको इपिताफ कहा जाता है। क्या कहा जाता है, इपिताफ कहा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है ना। और इपिताफ का मतलब होता है कब्र पर खुदाई करके लिखा गया शब्द, ठीक है, तो इसका आंसर होगा बी। ये आठ हो गया। अब देखते हैं, अब हम लोग ये Language paper में इंग्लिश आठ नंबर आपका कंप्लीट हुआ। आगे देखते हैं, अब नौ नंबर देखते हैं क्वेश्चन, दाता शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो दाता शब्द का अगर स्त्रीलिंग पूछ दे आपसे तो दात्री बताइएगा। क्या बताइएगा? दात्री। आगे देखिए, इनमें से सामान्य वर्तमान काल का उदाहरण कौन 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 से हैं? तो देखिए वर्तमान काल में जैसे वे प्रतिदिन नहाते हैं, वह कलकत्ता जाता है, तो इसमें तो एक से ज्यादा ऑप्शन आंसर है जी। तो इसमें आपका देखिए पांच ऑप्शन दिए गए जिसमें कौन उत्तर होगा, उपयुक्त में से एक से अधिक, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है जी। अब देखते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन, ठीक है, ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, इनमें कौन सा वाक्य शुद्ध है? शुद्ध वाक्य को चुनना है। तो आपका बी नंबर ऑप्शन देखिए, मोहन सुबह ही पटना चला गया, ये सही है, ठीक है।
बारह नंबर क्वेश्चन है, मोहन एक शालीन लड़का है, वाक्य में शालीन शब्द क्या है? तो शालीन, शालीन, तो यहाँ पे शालीन के बारे में बताया गया कि मोहन एक शालीन लड़का है। वाक्य में शालीन शब्द क्या है? परिमाणवाचक, गुणवाचक क्या है, संख्यावाचक क्या दर्शा रहा है, ये आपसे पूछा गया है। ठीक है, तो शालीन एक गुण को दर्शाता है, इसलिए हम इसको गुणवाचक में जा गुणवाचक बताएंगे, गुणवाचक विशेषण। ठीक है, आगे देखिए, उंगली पकड़ के पहुंचाना, तो उंगली पहुंच पकड़ के जब पहुंचाने वाली बात है, इस मुहावरे का अर्थ क्या होगा, ये पूछा गया है। तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी दे रहा है, धीरे धीरे साहस साहस को बढ़ाने, बढ़ावा देना, धीरे धीरे साहस को बढ़ने देना। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में किस वाक्य में भाववाच्य है? तो भाववाच्य की बात बोला जा रहा है इसमें, तो आपका ऑप्शन नंबर बी दिख रहा है, यही आपका भाववाच्य को दर्शा रहा है, सर्दियों में रोज नहाया नहीं जाता। ठीक है, आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा शब्द वायु का पर्यायवाची है? वायु का पर्यायवाची अगर पूछा गया है इसमें, तो आपको कौन सा दिख रहा है वायु का पर्यायवाची शब्द? तो आपका अनिल, अनिल जो है वायु का पर्यायवाची है। और भी होते हैं, समीर होते हैं, पवन होता है, हवा होता है, ये सभी होता है ना। आगे देखते हैं, सीता, सीता नहीं पढ़ती है, वाक्य में वाच्य का कौन सा प्रकार है? नहीं पढ़ती है तो ये आपका सीता नहीं पढ़ती है तो ये आपका कर्तृवाच्य है, कर्ता को दर्शाया जा रहा है। सीता क्या कर्ता का, कर्ता के रूप में यहाँ पे काम कर रही है, इसलिए ये कर्तृवाच्य में आएंगी। आगे देखते हैं सत्रह नंबर क्वेश्चन, बोला गया कि निम्नलिखित में कौन सा शब्द नौका का पर्यायवाची है? नौका का पर्यायवाची पूछा गया है, तो नौका का पर्यायवाची पोत होता है। आगे देखिए, यह मेरी कलम किताब है, यह मेरी किताब है, इस वाक्य में काले शब्द में सर्वनाम का प्रकार बताना है आपको। ये जो लाल है ना, यहाँ पे काला लिखा है, लाल शब्द से दिख रहा है आपको, इसमें आपको कौन सा सर्वनाम है ये आपको बताना है। तो यह लड़का, वह लड़का, यह लड़का, वह लड़का, अगर जब भी अगर इस तरह से बोल दे यह किताब वह किताब, तो यह वह जहां कहीं भी प्रयोग किया जाता है, इसको निश्चयवाचक के लिए बोला जाता है, तो इसलिए आपका निश्चयवाचक सर्वनाम होगा। अब अठारह हो गया, अब देखते हैं उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि नौ दिन चले अढ़ाई कोस मुहावरे का क्या अर्थ है? नौ दिन चले अढ़ाई कोस मुहावरे का अर्थ यानी ज्यादा समय में कम काम करना, ज्यादा समय में कम काम करना, इसका यही आंसर हो जाएगा, मुहावरे का अर्थ हो जाएगा। तो उन्नीस का आंसर हो जाएगा बी।
ठीक है, 19 का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं 20 नंबर, पक्षी उड़ रहे हैं, वाक्य में कौन सा काल है? उड़ रहे हैं, तो ये आपका अपूर्ण वर्तमान काल होता है, जो कि ऑप्शन में कहीं नहीं दिख रहा है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा। खरी बोली, क्या बोला गया है? खरी बोली इनमें से किस अपभ्रंश में से निकली है? तो खड़ी बोली जो होता है शौरसेनी शब्द से निकले हुए हैं, याद रखिएगा। इनमें लुटेरा में कौन सा प्रत्यय है? तो लुटेरा में एरा प्रत्यय है। इनमें कौन सा वर्ण अघोष है? तो इनमें आपका कौन सा वर्ण अघोष है? तो आपका च जो है ना, ये अघोष को दर्शा रहा है। इनमें कौन किस वाक्य में कर्मवाच्य है? कर्म किसमें दिया गया, कर्मवाच्य को कौन दर्शा रहा है, ये आपसे पूछा गया है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर आपका कौन सा हो जाएगा? पैसिव की बात कर रहा है, इसमें पैसिव की कर्म, कर्मवाच्य यानी कि वही पैसिव, तो पैसिव कौन दर्शा रहा है? ऑप्शन नंबर सी दिख रहा है, यही दर्शा रहा है, श्याम के द्वारा पुस्तक पढ़ी गई। पैसिव वॉइस पढ़े ना, पैसिव को दर्शा रहा है यानी कर्म, कर्मवाच्य को दर्शा रहा है। आगे देखिए, इनमें से कौन सा शब्द ऋणी का विलोम है? ऋणी का विलोम क्या होता है? आप पढ़े होंगे ना, ऋणी किसका विलोम होता है? उऋणी का। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आंसर। अब यहाँ पे गद्यांश है जिसमें आपको 26 से 30 क्वेश्चन बनाने हैं। तो हम इतना बड़ा कहानी पढ़ने जाएँगे तो हमारा टाइम बहुत वेस्ट होगा। हम डायरेक्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे और इसी तरीका से आंसर करेंगे बहुत ही आसानी तरीका से। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन नंबर हम 1 पढ़ते हैं। नाइट हुड की उपाधि रविंद्रनाथ ने क्यों लौटा दी? अब ऑप्शन है, उन्हें वह उपाधि पसंद नहीं थी, जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में लौटाई थी, बंग भंग के आंदोलन के विरोध में उपयुक्त। तो इसमें हम देखते हैं ये सब ऑप्शन दिए गए हैं। तो चलिए हम इसमें थोड़ा पढ़ते हैं। देखिए यहीं पे दिया गया है, विरोध इतना तीव्र था कि उन्होंने नाइट का उपाधि लौटा दी। कौन सी का विरोध इतना तीव्र था, यहीं पे दिया है। थोड़ा सा और पीछे पढ़ते हैं, हमको आंसर मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे मिलिए गया कि सन 1919 ईस्वी में जालियांवाला बाग हत्याकांड की भरपूर निंदा की और उनका, उनका क्या हुआ, विरोध करना, विरोध इतना तीव्र था कि उन्होंने नाइट की उपाधि डिलीट, उपाधि लौटा दी, नाइटहुड की उपाधि लौटा दी। किसके चलते भाई? जालियांवाला बाग हत्याकांड। ऑप्शन नंबर बी इसका उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए। बोल रहा है कि रविंद्रनाथ टैगोर की कौन सी रचना को नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ?
काबू, काबुली वाला से, मास्टर साहब, गीतांजलि। अब देखिए हमने इसको पढ़ लिया भाई, तो देखते हैं कौन सा बुक पर इनको नोबेल पुरस्कार मिला है। हाँ देखिए यहाँ पे पढ़िए गीतांजलि, गीतांजलि रही जिसके लिए 1913 में नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ इनको गीतांजलि बुक पर, ठीक है। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? गीतांजलि देखिए कहाँ पे दी रहा है, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा। आगे है कि रविन्द्रनाथ टैगोर, रविन्द्रनाथ टैगोर का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो ये भी बहुत आसानी से आपको मिल जाएगा, गद्यांश पढ़िए। यहाँ देखिए गद्यांश में आपका 7 मई 1861 को कहाँ पे हुआ था भाई? तो कलकत्ता में हुआ था। तो देखिए ऑप्शन में कहाँ दिख रहा है, हम्म, 7 मई 1861 में कलकत्ता में हुआ था, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो गया। अगला सवाल देखिए, उनके पिता कौन से समाज के नेता थे? चलिए इनके पिताजी के बारे में थोड़ा देखते हैं हम लोग। इनके पिता नाम देवेंद्र नाथ, पिताजी का नाम था देवेंद्र नाथ, माता का नाम शारदा देवी। पिताजी ब्राह्म, ब्रह्मा समाज, देख रहे हो, ब्रह्म समाज के नेता थे। तो ब्रह्म समाज ऑप्शन में दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए इसका उत्तर हो गया। आगे देखते हैं, जन गण मन राष्ट्रगान के रचनाकार, ये तो सब लोग जानता है, रविन्द्रनाथ टैगोर ही है, जिनके बारे में हम लोग गद्यांश भी पढ़े। तो दोस्तों यहाँ पे हमने Language paper का तीसों जो क्वेश्चन था इसको हमने कंप्लीट बताया। अब मेरे को बताइए आप कि आपने इसमें कितना नंबर स्कोर किया, कमेंट बॉक्स, बॉक्स में जाकर कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस तरह से हम इसमें 10 सेट दिए गए हैं रूपमणि पब्लिकेशन का, है ना, उसमें, अ, दसों सेट का हम डेली एक एक करा देंगे, ठीक है।